तो भही आज देखते हैं हम लोग 3D का exercise 27A का exercise 27A का 11th number question इससे पहले हम लोग नोग ने तेंथ number question तक discuss कर लिया था ठीक है अचा 11th number question हम लोग से कहा जा रहा है find the cartesian and vector equation of a line passing through the point 1,2,-4 अचा अचा अब इससे पहले वाले वीडियो में comment आया था कि वहीं आप question क्यों लिखते हैं अगर भही मैं question लिखूंगा इतने सारे question आड़े सगरवाल में और उसका फिर मैं solution करूंगा तो मेरे वाट लग जाएगी ठीक है इसलिए मैं question number भी mark कर देता हूं और मैं बता भी दूँगा मेरे पास कौन सारे सगरवाल है तो अब question अपने book से देख लिया करें अचा आगे देखते हूं and perpendicular to each of the line line दो लाइन दिया हूं यह रपास x-8 by 8 is equal to y plus 19 by minus 16 is equal to z minus 10 by 7 और दूसरा क्या दिया हुआ है x-15 by 3 equal to y plus 29 by 8 और यहां पर क्या दिया हूए भाई z minus 5 by minus 5 आगे क्या बोल जा रहा है एक ऐसा आपको line निकालना है जो कि इस point से पास कर रहा है और इस दोनों के perpendicular है अगर इस दोनों के perpendicular है तो इसके DR क्या है इसके direction ratio क्या है 8 minus 16 और कितना भई 7 और इसके DR कितने है 3 8 और minus 5 अगर मैं इन दोनों DR का cross block ले लू तो क्या वो इन दोनों के perpendicular होगा हां भई बिलकुल इन दोनों के perpendicular होगा तो इन दोनों के जो perpendicular DR होंगे क्या वो इस line का DR होगा हां भई बिलकुल होगा तो मैं इन दोनों cost ले लेता हूँ यानि कि this cross this यानि यह क्या हो जाएगा भई IJK 8-1673 8-5 जिए एम ने कुछ गर लिखा है नहीं बिलकुल सहीं लिखा इसे लोग सॉल करते हैं यह हो गया यहां यहां common सब्सक्राइब किए मैंने सब्सक्राइब कशस्टी वोगया झाय कोगए यहां पर 60 वोगया कितना बचाएगा 24 यहां पर क्या हो गया जेए यहां पर 61 लेकिन माने सब्सक्राइब और यहां पर क्या होगा मेरे पास 8412 वन बचा और 112 के कप ठीके मेरे पास क्या हो जाएंगे 24 I-CAP ब्लस 61 J-CAP ब्लस 112 K-CAP अच्छा तो मेरे पास vector equation क्या हो जाएगी line की vector equation हो जाएगी मेरे पास line की 12-4 यहां i-CAP j-CAP कैक है प्लस lambda times of 24 61 112 और मेरे पास Cartesian equation क्या हो जाएगे line की Cartesian equation हो जाएगे मेरे पास x-1 by 24 is equal to y-2 by 61 is equal to z plus 4 by 112 ठीक है बही चलो अच्छा बही 12th number question हम लोगों से क्या दिया गया है हम लोगों से दिया गया है सब मेरे पास x-4 by 1 is equal to y plus 3 by minus 4 is equal to z plus 1 by 7 और दूसरा line मेरे पास दिया हुआ x-1 by 2 is equal to y plus 1 by minus 3 is equal to z plus 10 by 8 क्या दिया हुआ है कि यह दूसरे को intersect करता है आपको intersection point निकालना है अगर intersection point निकालना है सबसे पहले मैं इसको lambda को रावर मान लेता हूँ इसको mu के रावर मान लेता हूँ आप में पास x क्या हो जाएगा ये तर बन जाएगा तो पास point आएगा वह intersecting point यहीं तरीका होता है intersection वाले question को solve करने का तो मेरे पास lambda plus 4 जो है वो 2 mu plus 1 के बराबर हो गया minus 4 lambda minus 3 कर दो कर दो क्यों नहीं करोगे तो यह हो जाएगा 4 lambda plus 16 और यह हो गया 8 mu plus 4 मानतों इस बात को यहां पर हो गया minus 4 lambda minus 3 यहां पर हो गया minus 3 mu minus 1 अच्छा 2 की बराबर हो गई तो मियू मिरे पास 2 आ गया मिरे पास एक equation पहले बार equation पूट करते हैं lambda plus 4 equal to 2 mu plus 1 तो मैं mu को 2 डालता हूँ तो mu को अगर मैं 2 डालूंगा तो यहां 2 plus 2 4 4 plus 1 ही यानि कि lambda जो है मिरे पास 1 आ जाएगा अगर lambda 1 आ गया, mu 2 आ गया, कैसम satisfy करवा सकता हूँ? हाँ, बिल्कुन करवा सकता हूँ 7 lambda minus 1 equal to 8 mu minus 10, 7 lambda 7 minus 1 8 mu है नहीं कि, कितना 8 mu है, mu है 2 तो 16 minus 10 तो क्या 8, sorry 6 equal to 6 हो गया, हाँ बिल्कुल हो गया, इसका मतलब यह दुन लाइं intersect करेंगे, अब intersecting point निकाल लेते हैं, इसी वाले में lambda की value डालते हैं, फिर इस वाले में mu की value डालते हैं, तो 2 mu plus 1 और minus 3 mu minus 1 और 8 mu minus 10 यह होगा न भई, तो यहाँ पर मैं कि करता हूँ, 2 mu कितना है, 2 और plus 1, यहाँ minus 3 into 2 minus 1, यहाँ 8 into 2 minus 10, तो यह में पास कितना होगा, 2 to 4 plus 1 5, यह होगा, minus 6 minus 1 यानि कि minus 7 और यह होगा 16 minus 10 यानि कि 6, यह होगा मेरे पास intersection point, ठीक है, चलो